हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं multiplication of two digit numbers. जैसा कि हम लोग बचपन में और स्कूल में सीख चुके हैं कि दो डिजिट के नंबर को कैसे मल्टीप्लाई किया जाता है, दो डिजिट के दो नंबर को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, ये हम आई होप आप लोग को भी आता होगा जो हम लोग स्कूल में करते हैं जिस मेथड से। बट आज हम लोग एक नया मेथड सीखने वाले हैं, एक नया तरीका सीखने वाले हैं जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होगा। और जो अब हम लोग स्कूल में मेथड करते हैं उसमें हमारा टाइम ज़्यादा लगेगा, बट इस मेथड से हमारा टाइम बहुत कम लगेगा और बहुत कम समय में हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं दो दो डिजिट के दो नंबर को। तो ये जो मैं मेथड बताने वाला हूँ, अभी मुझे समझाने में टाइम लगेगा, फर्स्ट टाइम या सेकेंड टाइम हम लोग को करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। जब एक बार सीख लेंगे तो फिर बहुत ही कम टाइम में हम लोग इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो ये जो मैं मेथड बताने वाला हूँ इसमें हम लोग क्या करेंगे, तीन स्टेप फॉलो करेंगे, ठीक है। जैसे मान लो अपने को करना होगा, मान लेते हैं forty eight into twenty six करना होगा, तो इसको हम लोग जानते हैं एक स्टेप दो स्टेप और फिर ऐड करते हैं, जो स्कूल वाला मेथड होता है। तो यहाँ पे भी जैसे मान लेते हैं हम लोग को मल्टीप्लाई करना है, एक नंबर है ए बी और एक नंबर है सी डी, ये एक ही नंबर है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करना है, जैसे 48 है, ये 4 है, ये 8 है और 26 ये 2 है और ये 6 है, है ना। इसको मल्टीप्लाई करना है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, तीन स्टेप में लेके चलेंगे। जो हमारा यहाँ का पासवर्ड है या पासकोड जो भी बोलिए, जो पासवर्ड है ये हमारा पासवर्ड है 242, ये हमारा पासवर्ड है 242। और ये जो पासवर्ड 242 है ये कैसे काम करता है बताते हैं, रुकिए। ये जो 242 है ये हमारा कैसे काम करता है, यूं फिर 4 ऐसा और फिर ऐसा, ये पासवर्ड हमारा इस पैटर्न पे काम करता है। कैसे, देखो फर्स्ट तीन स्टेप है हमारा, step number one, step number two और स्टेप नंबर थ्री। मुझे मैं बार बार फिर बोल रहा हूँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि समझाने में बस समय लगेगा, एक बार सीख लेंगे तो कोई टाइम नहीं लगने वाला इसमें, ठीक है। फर्स्ट स्टेप क्या कर रहा है, टू, हम लोग को करना क्या है, राइट साइड से स्टार्ट करना है, इसको ढकना है। राइट साइड में देखो दो डिजिट है ना, इसलिए ये टू लिखा हूँ मैं। इन दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करना है। कैसे मल्टीप्लाई करना है, यूं बी का मल्टीप्लाई डायरेक्ट उसके नीचे वाले से, तो ये हो जाएगा बी इंटू डी, सॉरी, ठीक है। फिर इसको ढकें, इसको अब ओपन कर लेंगे, तो यहाँ पे अब देखो चार डिजिट हो गया, देखिए चार डिजिट, और ये चार डिजिट कैसे वर्क करेगा, ऐसा क्रॉस मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा ए इन ए को डी से मल्टीप्लाई करेंगे और बी को सी से, ए इंटू डी और बी को इंटू करेंगे सी से, और फिर क्या करेंगे उनको ऐड कर देंगे, A into D plus B into C कर देंगे, ओके। फिर क्या करना है, जैसे क्या किया, राइट साइड से चढ़ना है और लेफ्ट साइड से उतरना है, ठीक है। यूं जाना है और यूं आना है, यूं जाना है मतलब एक स्टेप दो, पहले क्या किया मैं, इसको ढका, ये लिया, फिर ये ढका, फिर ओपन कर दिए, ये चारों ले लिए, फिर अब इस बार इसको ढकेंगे, तो इसको ढके तो ए और सी आया, देखो दो डिजिट, इसलिए यहाँ पे दो लिखा हुआ और ये ऐसे वर्क करता है, ए का मल्टीप्लाई उसके नीचे से, ए का मल्टीप्लाई उसके नीचे से, तो ये ए इंटू सी हो जाएगा। आई बात समझ में? अब जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लो 48 इंटू ट्वेंटी सिक्स करना है, तो सबसे पहले किसको मल्टीप्लाई करना है, इसको ढकेंगे, एट का मल्टीप्लाई किससे करेंगे, सिक्स से, तो एट इंटू सिक्स कितना होगा देखते हैं। पहला क्या है, eight into six forty eight, तो फोर्टी एट का हम लोग एट लिखेंगे और फोर हमारा कैरी फॉरवर्ड में चला जाएगा, ठीक है। फिर फोर का मल्टीप्लाई सिक्स से करना है, फोर इंटू सिक्स कितना होगा, फोर इंटू सिक्स कितना होगा कर लो, twenty four plus eight into two sixteen, चौबीस और सोलह चालीस, कितना होता है फोर्टी, फोर्टी और ये फोर कैरी फॉर्मेट फॉरवर्ड में था तो forty plus four forty four, तो फोर्टी फोर का हम लोग ये फोर लिखेंगे यूनिट प्लेस का डिजिट, फिर और ये एक चार हमारा कैरी फॉरवर्ड में फिर से चला गया, ठीक है। फोर्टी फोर का फोर लिखा और कैरी फॉरवर्ड में चला गया, ठीक है। तो क्या हो गया, दो चार, अब फिर से दो, दो डिजिट लिया, चार डिजिट लिया, फिर से दो डिजिट, इसको ढक दिए, चार और छः क्या है ये देखिए क्या है ये, फोर और टू है, फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट हो जाएगा और एट में ये चार ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा बारह, टोटल ये बारह, तो ये हमारा मल्टीप्लिकेशन आ गया। चलिए इसको लिख लीजिए, फिर अगला स्टेप करते हैं, अगला क्वेश्चन। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लीजिए आ, कुछ ले लो तो एक नंबर सेवेंटी फोर और फिफ्टी थ्री, एक नंबर फिफ्टी थ्री है, है ना, इसको मल्टीप्लाई करना है। तो पहला स्टेप क्या है, इसको ढकेंगे, फोर और थ्री दिख रहा है, फोर और थ्री दो डिजिट और ऐसे वर्क करता है, फोर थ्री का कितना हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू लिखेंगे और ये वन हमारा कैरी फॉरवर्ड में चला जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, चारों डिजिट लेंगे, चार डिजिट कैसे वर्क करता है, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो सात का मल्टीप्लाई तीन से करो इक्कीस और प्लस चार का मल्टीप्लाई पाँच से करो बीस, ठीक है ना, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, इनको ऐड करेंगे तो आएगा फोर्टी वन, और एक हमारा कैरी फॉरवर्ड में था तो forty one plus one forty two, forty one plus one हो जाएगा तो ये हो जाएगा फोर्टी टू, तो फोर्टी टू का टू लिखेंगे, फिर से फोर हमारा आप कैरी फॉरवर्ड चला गया, ठीक है। चार तीन लिया, फिर ये चारों लिया, फिर अब इसको ढकेंगे तो क्या आ गया पाँच और सात, सेवन और देखिए ये क्या आ गया, अब इसको ढक दिया सेवन और फाइव, तो seven into five thirty five, सात पच्चे पैंतीस, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और कैरी फॉरवर्ड में कितना फोर था तो थर्टी फाइव प्लस फोर कितना हो जाएगा फोर्टी, थर्टी नाइन, तो ये हमारा आंसर हो गया। आया समझ में? एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और करते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे आ, एटी टू, एक एग्जांपल ले लेते हैं और एक eighty two into fourteen, eighty two into fourteen मान लो करना है, तो पहला स्टेप क्या है, ऐसे मल्टीप्लाई करना है, तो फोर टू फोर जा एट, यहाँ पे कुछ भी कैरी फॉरवर्ड नहीं हो रहा है। फिर क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, दो डिजिट लिया, फिर चार डिजिट में सब लेना है, सब में क्रॉस मल्टीप्लाई, तो एट फोर जा thirty two plus two one जा टू, तो कितना हो गया थर्टी फोर। तो बताइए यहाँ पे कुछ भी तो कैरी फॉरवर्ड में नहीं था, तो बस थर्टी फोर में कुछ ऐड नहीं होगा, तो थर्टी फोर का फोर लिखेंगे और हमारा थ्री कैरी फॉरवर्ड में चला जाएगा। ठीक है, थर्टी फोर का थ्री लिखा, फोर लिखा और थ्री कैरी फॉरवर्ड में चला गया। अब क्या करेंगे फिर, इसको किया यूं किया, अभी ऐसे मल्टीप्लाई करना है, तो एट वन जा eight, eight plus three eleven, ग्यारह, ये हमारा मल्टीप्लिकेशन आ गया। I hope आप लोग को ये मेथड अब अच्छे से क्लियर हो गया होगा। समझाने में टाइम लगा था, देखे थे ना, और फिर अब, अब एक बार सीख लिए तो कोई टाइम नहीं लग रहा है। अब दो मैं होमवर्क करता हूँ, प्लीज़ आप कमेंट करके इसका आंसर बताइएगा। ठीक है, एक ले लेते हैं seventy six into eighty nine, okay, और, अ, fifty eight into thirty nine. ठीक है, ये दो एग्जाम्पल हैं, दो होमवर्क है, इसका कमेंट करके आप मुझे आंसर बताइए। उम्मीद करते हैं ये मेथड बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और इन्जॉय भी किए होंगे। तो एंजॉय किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर कीजिए विथ पीपल अराउंड you.